जैसा कि मैंने बताया कि आपको आधार कार्ड और अपने पैन कार्ड का जो भी फ्रंट और बैक है उसको अच्छे से जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव करके उनको सेव करके रखना है। तो आप भी ऐसे ही अपने आधार कार्ड को बैक और फ्रंट को, और इसकी ज़रूरत हमें अपलोड करने समय पड़ेगी, तो जिसके लिए आपको ये चीज़ें अच्छे से यहाँ पर सेव करके अपने गैलरी में, फ़ोन की गैलरी में रखनी है। तो पैन कार्ड के लिए भी आप पैन कार्ड को भी अच्छे से जो बैकग्राउंड है उस बैकग्राउंड को आप कट करके केवल आपका जो पैन कार्ड और आधार कार्ड है उसके अकॉर्डिंग ही आपको ये करना रहेगा। तो मैंने ये सेव कर लिया है, आप भी ऐसे ही इसको सेव कर सकते हैं और सेव करके रख सकते हैं। मैंने इसमें स्क्रीनशॉट लिया है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद जो आगे का जो भी आपका रहता है, दैट मीन्स आपका जो बैकग्राउंड रहता है वो पूरा आप रिमूव करके उसको सेव कर सकते हैं, जैसे मैंने कर लिया है। अब आपको क्या करना है, जो भी मैसेज आपके पास, इस टाइप का भी मैसेज आपके पास भी आया होगा, तो इस मैसेज पे क्या करना है, आपको गो टू योर अकाउंट पे जाना है। जैसे ही आप गो टू योर अकाउंट पर क्लिक करेंगे, आपके पास ऐसा एक फॉर्मेट ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आपको आपका जो भी आपका लॉगिन आईडी है, जो आपका अभी आईडी बना हुआ है, जैसे कि ये आईडी बनी हुई है, तो इस आईडी के अकॉर्डिंग आपको आपका nine one zero seven zero six five seven four ये आईडी का नंबर, ये आईडी आपके पास भी जो मैसेज आएगा उसमें भी कोई नंबर एफ आईडी होगा, वो नंबर आपको डालना है। तो मैं मैं यहाँ पर ये नंबर डाल रही हूँ। ये आईडी डालने के बाद पासवर्ड, आपने जब आईडी बनाई थी तो आपने एक पासवर्ड डाला था, ये पासवर्ड आपको यहाँ पर आपको मेंशन करना है। पासवर्ड डालना है और ये पासवर्ड हम डालते हैं यहाँ। और जैसे ही आप यहाँ पर अपना पासवर्ड डालेंगे जो आपने आईडी में क्रिएट करते समय डाला था, और इसको लॉगिन करेंगे, तो लॉगिन करने पर आप यहाँ से रीसेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। रीसेट पासवर्ड का मतलब है आप दूसरा पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे, आपके पास एक ऐसा ही फॉर्मेट ओपन होके आएगा। उस फॉर्मेट के थ्रू आप अपना KYC कर सकते हैं। तो जैसे ही आप ये अपना ओपन करेंगे, आपके पास आपका माई अकाउंट का एक पूरा फॉर्मेट आ जाएगा। इसमें आप के पास आपका नाम आप देख रहे होंगे, पीछे आपका नाम दिखा रहा होगा कि आप किस प्रिफर्ड कस्टमर पे हैं। तो यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि आपको KYC करना है, तो आप यहाँ सबमिट योर KYC का ऑप्शन क्लिक करेंगे और यहाँ पर आकर जैसे आपको ऐसा जैसे टिक लिखा है वैसा आपको यहाँ पर रखना है, ना कि ये लंबा चौड़ा ऐसा नहीं, आपको आपका जो भी आपका डॉक्यूमेंट है वो प्रूफ के साथ यहाँ देना है। तो हम यहाँ पर आधार कार्ड का प्रूफ दे रहे हैं। तो आप यहाँ पर जितने भी आपके पास passbook, bank, driving licence, voter ID, Aadhaar card, किसी का भी आप एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ दे सकते हैं। तो हम यहाँ आधार कार्ड का प्रूफ दे रहे हैं। तो आधार कार्ड के प्रूफ के लिए हमने पहले ही अपलोड करके रखा हुआ है, पहले ही अपनी गैलरी में अच्छा सा इमेज एक कट करके लिखा हुआ है, तो हम उसको अपलोड करेंगे। तो इसका फ्रंट साइड अपलोड करेंगे।
फाइल में जाएंगे और यहाँ से हम अपनी गैलरी, फ़ोन की गैलरी से अपना ये हम यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर साफ़ सुथरा आपको एक पैन कार्ड का फ्रंट व्यू दिख रहा होगा। अभी बैक में जाएंगे और बैंक से फिर हम बैक बैक का इनका जो भी है वो हम यहाँ से उनका आधार कार्ड का लेके यहाँ से सिलेक्ट करेंगे तो इनका बैक का भी आ गया। अब यहाँ पर आगे आप स्क्रॉल करेंगे तो देखेंगे एज प्रूफ। एज प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड या पैन कार्ड कुछ भी डाल सकते हैं। मैं पैन कार्ड इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि पैन कार्ड की ज़रूरत हमें जब हमारा कमीशन आता है तो उसमें जीएसटी के लिए पैन कार्ड की ज़रूरत होती है। अगर आपका पैन कार्ड है तो आप पैन कार्ड का प्रूफ भी अपना ज़रूर दीजिए। पैन कार्ड प्रूफ देने पर आपके पास फिर से वही ऑप्शन आता है कि आपको कहाँ से पैन कार्ड का प्रूफ देना है। तो मैंने पैन कार्ड का भी इनका लेकर रखा हुआ है, तो ये मैं सिलेक्ट करके आ, और यहाँ पर पैन कार्ड नंबर भी डाल सकते हैं, जैसा कि नंबर है यहाँ पर आप उसको मेंशन कर सकते हैं। ये मैंने यहाँ पर इनका पैन कार्ड नंबर भी डाल दिया है और पैन कार्ड भी अच्छे से विजिबल पैन कार्ड का फ्रंट व्यू भी डालकर अब हम यहाँ से सेव एंड सबमिट करेंगे। जैसे हम सेव एंड सबमिट करते हैं ये हमसे पूछता है कि are you sure you want to submit it. ऐसा होता है कि कभी-कभी हमारा जो पिक्चर है वो अगर सही से नहीं आया तो आप उसे डिलीट करके फिर से अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट डाला है वो विजिबल हो। तो हम यहाँ पर सबमिट करते हैं। सबमिट करने पर यहाँ पर एक मैसेज आता है सेव एंड सबमिट करने पर। सेव एंड सबमिट किया हमने, ये आपसे पूछ रहा है your KYC document has been submitted. Submit हो गई है, हम यहाँ ओके करेंगे। और जैसे ही हम ओके करते हैं आप देख रहे होंगे वेरिफिकेशन का एक स्टेटस आता है कि verification in progress, your KYC documents are currently been verified, it usually take two और थ्री डेज बिजनेस। तो यहाँ पर आपने जो भी ये डाला हुआ है ये वेरीफाई करने के लिए दो तीन दिन का समय मांगते हैं, लेकिन ये ऑलरेडी आपका शाम तक हो जाएगा और आपके ईमेल पर भी एक मैसेज आ जाएगा कि आपका जो आ, आपने जो डॉक्यूमेंट डाला है वो वेरीफाई हो गया है। अब आपको क्या करना है कि जब भी आप फॉरएवर में अपना लॉगिन कीजिए, अपना जो भी आईडी आपका है वो लॉगिन आईडी डालिए और पासवर्ड डालिए। और पासवर्ड डालने के बाद जब आपका ऐसा फ्रंट आता है तो आपका ऊपर एक नाम जैसे कि इनका दिख रहा है KYC के बाद की वेगता राम है जो जिनका KYC अभी स्टेट, उसी तरह आपका भी यहाँ पर आएगा। और यहाँ पे जो तीन बिंदी दिख रही है इसके थ्रू आप अपना my account में जाकर पूरा डिटेल आप देख सकते हैं कि क्या आपका नाम है, आप किस स्टेटस पे अभी हैं और आपने क्या-क्या इसमें फॉर्मेलिटीज़ या जो भी आपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाली थी वो सब यहाँ से आप यहाँ पर कर सकते हैं। अभी पैन कार्ड का डिटेल यहाँ पर नहीं मेंशन है क्योंकि इनका KYC नहीं हुआ है। अगर आपको कोई भी नाम, फॉर एग्जांपल आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है, ईमेल एड्रेस चेंज करना है, तो जो पेंसिल वाला ये आपको दिख रहा बटन, यहाँ जाकर आप यहाँ पर जाकर आप इसको चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आता है माई ग्लोबल बिजनेस। ऐसा होता है कि जब आपका टू सी सी कंप्लीट हो जाता है तो आप कहीं भी अपना आईडी देने के लिए वैलिड हो जाते हैं, अपना स्पॉन्सर आईडी देने के लिए। तो अगर वो आउटसाइड इंडिया है तो यहाँ पर भी आप यहाँ मेंशन करने के लिए आपको एक रिक्वेस्ट देनी होती है, उसके बाद ये रिक्वेस्ट हो जाता है। तो यहाँ इसके थ्रू माई स्पॉन्सर में आप देख सकते हैं उसका पूरा नाम, और जैसे मेरा है शालिनी यादव, आपको ये एफ बी ओ जो स्पॉन्सर आईडी है इसके थ्रू आप मुझसे भी कॉन्टेक्ट करके ये आप मेरे थ्रू भी आप अपना आईडी बनाकर KYC कर सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल इसमें आती है। इसके अलावा जब आपको अकाउंट डालना होता है माई अकाउंट, तो माई KYC तो अभी हमने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया है। बोनस इन्फॉर्मेशन में आपको आपका बैंक का पूरा डिटेल डालना रहता है। बैंक का डिटेल डालने के जैसे बैंक का पूरा डिटेल डालना पड़ता है तो आपका बैंक अकाउंट भी आपका हो जाता है। तो आशा करती हूँ कि ये KYC का जो प्रोसेस है, KYC document का प्रोसेस आपको समझ में आया होगा और आपने भी अच्छे से इसको कर लिया है। अगर कोई आपको कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं या फ़ोन से मुझे इस नंबर से कांटेक्ट करके मेरे साथ अगर FLP में जुड़ना है, FLP में ऑटोमेशन के थ्रू वर्क करना है तो आप मुझसे कांटेक्ट करके मेरे थ्रू भी आप वर्क कर सकते हैं, मेरे साथ जुड़कर मेरी टीम के साथ वर्क कर सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ कुछ और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। Let's grow with Forever family. Bye and take care everyone.